पर न्मस्कार स्टी claiming आपका स्वागत है। मैं हूँ स्रिकान प्रतियुसस आपको पता है कि शुनाव की त्यारी चल रही है finalement क्योंकि शुनाव तीक दो महिने बाद होना है बहुत कम है तो हर पार्टी शुनाव की त्यारी में जुटी है जेपी नड़ा इस बैठक को समुधित करेंगे उसमें बिहार के चुनाव प्रभारी भुपिंद रियादो भी सामिल होंगे तो बिहार के सभी सांसत दिली पहुचे हुए हैं और आज दो बज़े से दिली में जेपी नड़ा के साथ सांसतों की बैठक है और माना जा रहा है कि ये बहुत ही अहम बैठक है चुनाव को देखते हुए बुलाई गई है और इस बैठक के बाद बीजेपी नड़ा के घटक दलों के बीच सीटों के जो बटवारे का मामला है उस पर कुछ बड़ा एलान कर सकती है तो सीटों के बटवारे को लेकर कहा जा रहा है कि इंडिये में समती बन गई है और बहुत जल्द इसका उपचारी के एलान कर दिया जाएगा इस बैठक में सामिल होने के लिए पार्टी के सभी सांशत कल से ही दिली पहुचे हुए हैं कुछ लोग जो छूट गया है आज जाने वाले हैं बैठक में मुझूद रहना सथी के लिए निवारिक किया गया है, राजिसभा सांसदों या लोक्सभा सांसद सबको वहाराना है, जेपी नड़ा के अलावे इस बैठक में बिहार के प्रफारी वहपिंद्र यादो भी रहेंगे, जेपी नड़ा बिहार में पार्टी के सांसदों के साथ अगामी विधान सभा चुनाव की रणनिती पर विचार करेंगे, साथ ही उनके संसदी च्छेत्र के में पढ़ने वाले विधान सभा च्छेत्रों को लेकर भी फिडबैक लेंगे कि कौन जित सकता है, क्या समझ करना है, इस बैठक को इस लिहार से भी सांसदों को निकल जाने का निर्दस दिया जाएगा, 6 सितंबर तक बिहार में लाक टाउन को देखते हुए है, बीजेपी ने फिलहाल दिली में बैठक बुलाई है, और इस बैठक में चुनाव की त्यारियों पचर्चा होगी, बीजेपी के राष्ट्रे अधक पिछले च सांसदों के साथ बैठक करने वाले हैं, तो इस बैठक पर सिटी कुर्च की नजर टिकी हुई है, जो भी ख़बर बैठक से निकल कर आएगी, हम आपके लिए लेकर सबसे पहले हाज होए, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से शेयर करिए, ताकि बाकी दोलों को भी पत अगर आप तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कर लिए भी आपका सहयोग समक्तुन, और एक सब्सक्रिप्सन, सिटी पोस्ट की टीम का होसला बढ़ाने में, बहुत अहम भूमी का निभाता है.